आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके iQOO फ़ोन में कॉल आता है और कॉल आपके फ़ोन की डिस्प्ले या फिर आपके फ़ोन की स्क्रीन पे शो नहीं हो रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए अपने iQOO फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग में आएंगे तो अब नीचे आइए, नीचे आने पर ऐप्स आएगा, ऐप्स पे क्लिक करिए। नीचे अब ये सी ऑल ऐप्स आएगा, सी ऑल ऐप्स पे क्लिक करिए। फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं तो अब नीचे आइए। नीचे आएंगे तो आपके मोबाइल में ये फ़ोन आएगा या फिर आपके मोबाइल में ये डायलर आएगा, तो ये फ़ोन नाम से आएगा, फ़ोन पे क्लिक करिए। ऊपर अब ये फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए। नीचे स्टोरेज एंड कैशे पे क्लिक करिए, क्लियर स्टोरेज करिए, डिलीट या फिर ओके करिए, बैक आइए। अब ये नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए, ऑल फ़ोन नोटिफिकेशन आएगा, ये आपके फ़ोन में बंद है तो ये ऑन करिए, हमारे फ़ोन में ऑलरेडी ऑन है तो बैक आएंगे। अब राइट में ऊपर तीन डॉट पे क्लिक करिए, शो सिस्टम ऐप्स पे क्लिक करिए, सर्च आइकन पे क्लिक करिए, टाइप करिए कॉल मैनेजमेंट, कॉल मैनेजमेंट पे क्लिक करिए, फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए। नीचे स्टोरेज पे क्लिक करिए, क्लियर कैशे करिए, क्लियर स्टोरेज करिए, डिलीट करिए। तो अब बैक आइए, बैक आने पर अपने फ़ोन में राइट में तीन डॉट पे क्लिक करिए, रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस पे क्लिक करिए, नीचे रीसेट आएगा तो ये रीसेट पे क्लिक करिए। तो ये करने से कोई डेटा कुछ डिलीट रीसेट नहीं होता है, तो आप ये रीसेट पे क्लिक करिए और ये रीसेट होने के बाद अपने फ़ोन को रीबूट करिए और अब चेक करिए कॉल आने पर आपके फ़ोन के डिस्प्ले पे आ रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।